और दस नाम न और दस नाम न ग्यारह रुद्री का, ए ग्यारह रुद्री का, ए मिट्टी के महादेव बनावे, मिट्टी के महा। अगड़ बम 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 बम। जंगल में मंगल, हल्दी चावल तिलक, केसर में कस्तूरी, ए भोले के मत्था तिलक लगावे, भोले के मत्था। एक शिवादी तीन लोक में बटा सदा शंभु। बोल शंकर भगवान की जय।
ਅਨੋਖਾ ਰੂਪ ਅਤੇ ਅਨੋਖਾ ਲਿਬਾਸ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਉੱਤੇ ਸ਼ਿਵ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ। ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਜੋ ਭਗਵਾਨ ਸ਼ਿਵ ਦੇ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਸਮੁਦਾਇ ਚੱਲਿਆ, ਇਹ ਸਭ ਜਾਣਨ ਦੇ ਲਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਜਨਾਬ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸੋ, ਕਿੱਥੋਂ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਚੱਲਿਆ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਿਵ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਕਰਦੇ।
बोलिए शंकर भगवान की जय। ये अनादिकाल से है, जब भगवान शिव और माता की शादी हुई, जब से जंगम को पैदा किया गया दान लेने के लिए, और कुल पुरोहित भगवान शिव ने माना, ब्रह्मा ने माना, और सभी जितना भी समाज है, दस नाम का समाज है, उसने भी पुरोहित करके माना। शिव जंगम के रूप में, शिव पुरोहित के रूप में ये जंगम बाबा जाने जाते हैं। बोलो शंकर भगवान की जय।
ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਗ੍ਰਸਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਪਰਿਵਾਰ ਵਸਾਉਂਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਉਪਾਧੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਧੂ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਗ੍ਰਸਤ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਸਾਧੂ ਗਿਣੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ?
बोलो शंकर भगवान की जय। क्योंकि और समाज में, साधु समाज में किसी भी कास्ट का चेला बना सकते हैं, लेकिन जो असली जंगम होगा, जो वो हमारा ही अंश होगा, हमारा ही खून होगा। यही कारण है कि हमारे समुदाय में, जो हमारे परिवार में हमारा ही खून होगा, बाकी और कोई कास्ट का नहीं होगा। इसलिए जंगम को शादी करानी पड़ती है और आगे परिवार चलाने के लिए। बोलो शंकर भगवान की जय।
ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਜਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਦਾਨ ਜਦੋਂ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਦਾਨ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਟੱਲੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਦਾਨ ਜੰਗਮ ਟੱਲੀ ਵਿੱਚ ਲੈਂਦਾ ਹੈ?
बोलो शंकर भगवान की जय। जब वेदी रचाई गई, पहले जो लावे फेरे हुए वो भगवान शिव के हुए थे। वेदी रचाई गई, इस पृथ्वी को लगा दाग, इसको धोने के लिए भगवान शिव ने पांच टके स्वर्ण के लिए दान देने के लिए पहले आवाज लगाई ब्रह्मा भगवान को, ले रे ब्रह्मा मेरी शादी का दान, कि बाबा जी मैं सुतक का खाऊं, पातक का खाऊं, अगर शिव माता पार्वती का माल खाऊं तो जड़ा मूल से गल जाऊं, तो वो इनकार कर देते हैं महादेव का दान लेने से। तो फिर दूसरी आवाज़ विष्णु भगवान पे आई, ले रे विष्णु छत्री मेरी शादी का दान, कि हम व्यापार करेंगे, रण के बीच लड़ाई करेंगे, अगर हम ही मांगने वाले हो गए तो सृष्टि मांगने वाली हो जाएगी। तो भगवान शिव ने नंदीगण के गले से टल्ली खोल के दी कि जा रे जंगम देवता, मेरी महिमा और मेरा गुणगान करते जाना और दान टल्ली के बीच में लेना। बोलो शंकर भगवान की जय।
ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਜੇ ਕਥਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਸ਼ਿਵ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਹੀ ਜੰਗਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ। ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਕਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ।
भगवान शिव ने दाएं अंग में अपना चीरा देके अंत नाम देरू जंगम को पैदा किया, जहां से हमारी प्रणाली चली। बोलो शंकर भगवान की जय।
ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਰਾਵੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪਹਿਰਾਵਾ ਬੜਾ ਵੱਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੋਰ ਪੰਖ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬਾਕੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਧੂ ਸੰਤ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਰਾਵਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੋਈ ਕਹਾਣੀ ਹੈ?
जिस टाइम जंगम देवता प्रोत करके पूजा तो विष्णु भगवान ने ये ताज दिया। जब विष्णु भगवान ने ताज दिया, ये मुकुट जो बोलते हैं ये मंदिर के समान ही है, ये उस शंकर भगवान ने दिया, शेषनाग शंकर भगवान ने दिया, कर्णफूल जो माता पार्वती ने दिए, जंज जो धारण करते हैं वो ब्रह्मा जी ने दिया, टल्ली नंदीगण ने दे। पांच देवताओं की पांच निशानी जंगम के पास होती है। बोलो शंकर भगवान की जय। ये अनादिकाल से ही उनके पास है।
ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਸ਼ਿਵ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਕਲਯੁੱਗ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕਲਯੁੱਗ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਚਰਚਾ ਵੀ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਕਰਦੇ ਆ। ਕੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ?
आपको अभी महिमा गा के आपको कलयुग के बारे में अभी वार्ता दसते हैं। बोलो शंकर भगवान की जय। महादेव भंडार भरेंगे, हे महादेव भंडार, सुन कलयुग के, हे सुन कलयुग दे गल ब्राह्मण, सुन कलयुग के गल। सतु काल में आवे त्रेता, हे आवे त्रेता तप करूंगे, आवे त्रेता, आवे द्वापर धर्म, चौथा पैरा कलो, हे चौथा पैरा अगड़ बम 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 बम। जंगल में मंगल, हल्दी चावल तिलक, केसर में कस्तूरी, हे भोले के मत्थे तिलक लगावे, है भोले के मत्थे। एक शिवादी तीन लोक में बटा सदा शंभु। बोल शंकर भगवान की जय।
ਜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਨੂੰ ਸੰਖੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਕੀ ਸੀ, ਕੀ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਕਲਯੁੱਗ ਹੋ- ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਸ ਬਾਰੇ।
बोल, बोलो शंकर भगवान की। तो देखिए सतयुग, पहले सतयुग था, सत का युग था, जिसमें कि बत्तीस फुट का तो बंदा होता था, सवा साल से भी ज़्यादा उम्र होती थी। कलयुग के बीच जो फ्यूचर है, वर्तमान है, चला हुआ है, इसके बीच साढ़े तीन फुट का बंदा बताया गया है और चालीस और पचास साल बंदे की उम्र दसी गई है। बोलिए शंकर भगवान की जय। कि माता पार्वती जब पंडित जी उसके लिए लड़का देखने के लिए गए थे योग्य वर, तो पंडित जी को कहीं भी ऑल वर्ल्ड के बीच लड़का नहीं मिला। तो माता पार्वती ने कलयुग की वार्ता पंडित जी को दसी थी कि कलयुग के बीच जो फ्यू-, फ्यूचर है, वर्तमान है, जो चला हुआ है, कि ऐसा ऐसा जमाना आएगा कि अक्कल खोटी पैड़ा जमाना निकाल आएगा, बड़े को ताना रखेंगे नहीं किसी का माना। कि ऐसा ऐसा जमाना आएगा इसके अंदर कि सत छोड़ कन्या बन जाएगी, धर्म छोड़ दुनिया, तप छोड़ साधु, वेद छोड़ बिरमा, क्षत्रिय हो खोटे कर्म करेंगे, साधु हो ठग विदा करेंगे, पंडित हो रस्ते लूटेंगे, गुरुवादी निंदा चेला करेगा, चेले की चर्चा गुरु करेंगे। पंडित जी महाराज ऐसा ऐसा जमाना आएगा, मदरा मांस का हार करेंगे, बुद्धि विष्ट हो जाएगी कलयुग के बीच में। कि ऐसा ऐसा जमाना आएगा, धर्म कर्म दोनों घट जाएंगे, सिर्फ दुनिया के बीच क्या रह जाएगा, बेईमाना, सब मतलबी संसार हो जाएगा, भाई भाई का बैरी होगा, पड़ोसी प्रेमी होगा। कि ऐसा ऐसा जमाना आएगा, ओनली वन पाँच साल की, पाँच ईयर की लड़की होगी, घर देख के वरी आप करेगी कि मम्मी डैडी फलाने फलाने सेक्टर में, फलाने फलाने हाउस बीच मैंने लड़का देखना, लव मैरिज करनी, नौ सालों की रचना रचाएगी, ग्यारह बारह की पुत्रवान, चौदह साल दी बाद, अठारह साल दी नानी, ओनली वन ट्वेंटी ईयर बंदे की अवस्था सिर्फ उम्र बीस साल की रह जानी। कि पंडित जी महाराज अधड़ा घोड़ा पैसे नारी, पक्के पैसे नार बिकेगी और लोग का पैसा भी बाहर चलेगा, तांबे जैसी ऐसा भी जमा समय आएगा कि तांबे जैसी धरती हो जाएगी, बिल्कुल अन्न पैदा करना बंद कर देगी और लोहे स्वरूपी आकाश बन जाएंगे कि बरखा भी नहीं होगी। कि पंडित जी महाराज ऐसा ऐसा जमाना आएगा, कलयुग की उम्र चार लाख बत्तीस हजार साल, जब पाँच सौ साल कलयुग के रह जाएंगे, इस सृष्टि के ऊपर से गंगा जमुना क्षत्रपाल देवता, कुल देवता, कुल जठेरे, सभी देव देवता इस पृथ्वी से स्वर्गलोक को चले जाएंगे। सिर्फ सृष्टि पे कौन बचेगा? भगवान के नाम का स्मरण करने वाले, दान पुण्य करने वाले और बोर्ड का बूटा इस सृष्टि पे बचेगा। बाकी अग्नि से और जल से पंडित जी महाराज प्रलय हो जानी। घर पंडितों के बकरी होंगी, धोबी के घर गऊ का पला होगा, ऋषि लोग दर्शन को आएंगे, दर्शन की पूजा घट जाएगी, तीर्थ की महिमा घट जाएगी और घट जाने गौओं के दूध। आजकल हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में क्या हो रहा है कि कुत्ते पाल रहे, गौ माता नहीं पाल रही, वो लिफाफे खाती पी रही है। कि पंडित जी ऐसा ऐसा जमाना आएगा, ऐसा ऐसा कलयुग आएगा, हिंदू लोग, हिंदू लोग है जो सनातनी है वो पीपल को बढ़ेंगे जो हमारा पूजनीय है और साइंस की तरफ से ऑक्सीजन देने वाला भी है, उसको बढ़ेंगे, काटेंगे और बाकी लकड़ी जो बचेगी वो चूल्हे जलाएंगे, जिनके जन्म निखार जाएंगे। ये महाघोर पाप है। बोलिए शंकर भगवान की जय। कि पंडित जी ऐसा ऐसा जमाना आएगा, आखिरी जमाना आएगा, सवा हाथ का मर्द बनेगा, पौने गेट की बनेगी जनानी, धरती में घर खोद रहेंगे, कांडे की छाया बरतेंगे, बारह बारह को पेलम जगेगा, कोई कोई बंदा नजर पड़ेगा, जब कलयुग प्रमाण पड़ेगा, ओनली वन सिर्फ सवा गज पे सूर्य तपेंगे, विष्णु भगवान जब जब सृष्टि पे इस पृथ्वी के ऊपर पाप बढ़ा, जब जब धर्म की हानि हुई, तो कभी राम बने, कभी कृष्ण अवतार धरे, कभी वामन अवतार धरे, तो कलयुग के बीच में निष्कल के अवतार धरेंगे विष्णु भगवान और मुरादाबाद में तखत बिछेगा, देवताओं की चौकी बैठेंगे। बोलो शंकर भगवान की जय।
ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਸਨ ਜੰਗਮ ਸਮੁਦਾਇ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਕਲਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮੇਂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਸ਼ਿਵ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਭਗਵਾਨ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦਾ ਅਵਤਾਰ ਹੋਵੇਗਾ ਇਸ ਕਲਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। Pathankot ਤੋਂ ਜਤਿਨ ਸ਼ਰਮਾ, News18 Punjab.